नाकामयाब लोग दुनिया के डर से अपने फैसले बदल देते हैं और कामयाब लोग अपने फैसले से पूरी दुनिया बदल देते हैं। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 20 अगस्त, तो देखेंगे सारे करेन्ट अफेयर्स, साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी हर क्वेश्चन में शेयर करूंगा जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिएगा, लास्ट में एक करेन्ट अफेयर्स की इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। इस वीडियो के PDF फाइल के लिए वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, उसमें क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूं, तो आप Unacademy का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसमें Online Study Point सर्च करके हमें फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया हूं, तो आप उस लिंक पर भी क्लिक करके हमें फॉलो कर सकते हैं और मेरे द्वारा बनाए गए वीडियोस को बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। और यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को Subscribe करके बेल आइकॉन जरूर प्रेस करें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में इसी टाइम पे करेन्ट अफेयर्स की वीडियोज़ मिलती रहे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, एशियाई खेल 2018 में भारत को पहला गोल्ड मेडल किसने दिला दिया है? दोस्तों एशियन गेम्स 2018 में भारत को पहला गोल्ड मेडल दिला दिया है पहलवान बजरंग पूनिया ने। ठीक है, यानी ऑप्शन ए राइट है। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि जो पहलवान बजरंग पूनिया ने है संडे को यानी कल पुरुषों की 65 किलोग्राम फ्री स्टाइल कुश्ती स्पर्धा के फाइनल में जो तो जापान के ताकातानी डाइची को 11-8 से हराकर 2018 एशियन गेम्स में भारत को पहला गोल्ड मेडल स्वर्ण पदक दिला दिया है। इन्होंने जो तो 65 किलोग्राम फ्री स्टाइल कुश्ती स्पर्धा, स्पर्धा में जो तो दिलाया है। और किसको पराजित किया है? तो जापान के ताकातानी डाइची। क्या नाम है इनका? ताकातानी डाइची। ठीक है, जापान के हैं। ठीक है, आपको बता दें दोस्तों कि इतिहास में जो है तो ये पहला स्वर्ण पद-, स्वर्ण है इनका, जबकि कुल दूसरा पदक है। और इससे पहले जो तो बजरंग पूनिया ने 2014 में जो एशियन गेम्स हुए थे, इन खेलों में उन्होंने रजत पदक जीता था। ठीक है, रजत पदक जीता था। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे एशियन गेम्स की बात हो रही है तो एशियन गेम्स से रिलेटेड आपको बहुत सारे फैक्ट कल मैं बताया था, लेकिन एक बार फिर से आपको रिवीजन कर देता हूँ, मैं रिवाइज कर देता हूँ ताकि आपको कंठस्थ हो जाए चीज़ें। तो ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहला क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछा था कि एशियन गेम्स का प्रारंभ कब हुआ था? तो 4 मार्च उन्नीस सौ इक्यावन को शुरुआत हुई थी एशियन गेम्स की, नई दिल्ली में हुआ था। ठीक है, और आपको बता दें कि उस टाइम पे एशिया खेल संघ ने चमकते सूरज को अपना प्रतीक चिन्ह घोषित किया था। इससे पहले कहाँ हुआ था एशियन गेम्स? इससे पहले हुआ था दोस्तों 2014 के इंचियोन दक्षिण कोरिया में। कहाँ पे? इंचियोन साउथ कोरिया में हुआ था 2014 का। और अभी का कहाँ हो रहा है तो ये भी जानना बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता के पोलेमबैंक शहरों में हो रहा है। और अगला कहाँ पे होगा तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जो नेक्स्ट एशियन गेम्स है दोस्तों वो होगा चीन के हांगजू शहर में। कहाँ पे? चीन के हांगजू में। और आपको दोस्तों बता दें कि 2014 में जो एशियन गेम्स हुआ था उसमें भारत ने जो तो कुल 57 मेडल जीते थे और भारत की रैंक थी इसमें आठ, आठवीं, ठीक है, आठवीं रैंक थी और पहले नंबर पे था चीन।
और सेकेंड नंबर पर दक्षिण कोरिया। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे बता दें कि इंडोनेशिया की राजधानी है जकार्ता, और जकार्ता में एक बहुत ही महत्वपूर्ण संस्थान का मुख्यालय है, वो आसियान का मुख्यालय कहाँ पे? जकार्ता में। ये क्वेश्चन अक्सर कई बार एग्जाम में पूछा गया, तो आसियान का मुख्यालय कहाँ पे? जकार्ता में। और आसियान का फुल फॉर्म क्या होता है दोस्तों? आसियान का फुल फॉर्म है association of South East Asian Nations. क्या है? Association of South East Asian Nations. ASEAN की स्थापना कब हुई थी? तो ये थी 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को। आसियान के बारे में बिल्कुल आपको याद रखना है, कई बार क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है। 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को 1967 में इसकी स्थापना हुई थी। और इंडोनेशिया के जो वर्तमान प्रेसिडेंट है दोस्तों वो है जोको विडोडो। कौन है? जोको विडोडो वर्तमान प्रेसिडेंट है इंडोनेशिया के। तो एशियन गेम 2018 में भारत को पहला गोल्ड मेडल किसने दिला दिया है? पहलवान बजरंग पूनिया ने 65 किलोग्राम जो है तो फ्री स्टाइल कुश्ती में। ठीक है, इन्होंने किसको पराजित किया? जापान के ताका ताकी ताकातानी डाइची को। ठीक है दोस्तों, मैं इसी तरह हर क्वेश्चन में एक्स्ट्रा फैक्ट आपको बताता हूँ, तो वीडियो लास्ट तक देखिएगा और आप हमारे फेसबुक पेज को जरूर लाइक कर लीजिएगा, वहाँ पे बहुत सारे नोट्स मैं शेयर करता हूँ। यदि वीडियो से आपको थोड़ा सा भी फायदा होता है तो लाइक करके जाइएगा। टारगेट रखते हैं आज दस हज़ार लाइक्स का, आई होप आप लोग पूरा करेंगे। और इस वीडियो को प्लीज़ शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ, मित्रों के साथ, ताकि उनकी भी मदद हो सके। फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप में जितने भी एजुकेशनल व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुप हैं आपके पास, प्लीज़ शेयर करके सपोर्ट जरूर करिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में किसने इन्फोसिस के सीएफओ पद से इस्तीफा दे दिया है? दोस्तों ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दोस्तों हाल ही में जो है तो इन्फोसिस के सीएफओ पद से इस्तीफा दे दिया है, ये दे दिया है एमडी रंगनाथ ने। अब सीएफओ क्या है तो आपको बता दें, सीएफओ यानी चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर। आपको बता दें कि भारत की दूसरी सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी है दोस्तों, लगभग दो दशकों का अनुभव रखने वाले इन्फोसिस के चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर हैं एमडी रंगनाथ ने जो तो सडन अचानक अपने तीन वर्ष में इन्फोसिस के दूसरे सीएफओ के पद छोड़ने को चिन्हित करते हुए अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। तो किसने दे दिया है सीएफओ पद से इस्तीफा? एमडी रंगनाथ ने। ठीक है, चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर। अब यहाँ पे इन्फोसिस के बारे में जान लेते हैं दोस्तों, इन्फोसिस से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इन्फोसिस की स्थापना कब हुई थी? सात जुलाई उन्नीस सौ इक्यासी को। कब हुई थी इन्फोसिस की स्थापना? सात जुलाई उन्नीस सौ इक्यासी को। इन्फोसिस का हेडक्वार्टर कहाँ है? बेंगलुरु, कर्नाटक में। कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु में जो तो इसका हेडक्वार्टर है। और आपको बता दें कि भारत की दूसरी सबसे बड़ी आईटी कंपनी इन्फोसिस। इन्फोसिस के जो दोस्तों फाउंडर कौन थे? तो वो थे एन नारायण मूर्ति। कौन है फाउंडर? एन नारायण मूर्ति। ठीक है, तो फाउंडर भी बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। तो हाल ही में किसने इन्फोसिस के सीएफओ पद से इस्तीफा दे दिया है? दे दे दिया एमडी रंगनाथ ने। वहीं दोस्तों बात करें राजेश गोपीनाथन की, तो राजेश गोपीनाथन वर्तमान में टीसीएस के सीईओ हैं। सीईओ यानी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। ठीक है, तो कौन है सीईओ ये टीसीएस के? तो राजेश गोपीनाथन है। बात करें आदित्य पुरी की दोस्तों, तो आदित्य पुरी वर्तमान में एचडीएफसी यानी हाउसिंग डेवलपमेंट फाइनेंस कॉरपोरेशन के एमडी हैं, मैनेजिंग डायरेक्टर यानी प्रबंध निदेशक कौन है? आदित्य पुरी। वहीं दोस्तों बात करें शशि शंकर की, दोस्तों शशि शंकर जो तो वर्तमान में ओएनजीसी के चेयरमैन और एमडी हैं। ठीक है, शशि शंकर ओएनजीसी के वर्तमान चेयरमैन और एमडी हैं शशि शंकर। ठीक है, तो ये सारे एमडी, चेयरमैन और सीईओ आप याद रखिएगा, एग्जाम में बहुत पूछा गया, खासकर रेलवे के एग्जाम में। ठीक है, तो हाल ही में किसने इन्फोसिस के सीएफओ पद से इस्तीफा दे दिया है? एमडी रंगनाथ ने दे दिया है। ठीक है दोस्तों, चलिए अगला क्वेश्चन है, दक्षिण एशियाई फुटबॉल फेडरेशन अंडर 15 महिला चैंपियनशिप का खिताब किस देश ने जीता है? दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो दक्षिण एशियाई फुटबॉल फेडरेशन अंडर 15 महिला चैंपियनशिप का खिताब जीता है दोस्तों भारत ने। ठीक है, देखिए दोस्तों आपको बता दें कि भारत ने थिम्पू, भूटान की जो राजधानी थिम्पू में दक्षिण एशियाई फुटबॉल फेडरेशन यानी सैफ अंडर 15 महिला चैंपियनशिप के फाइनल में बांग्लादेश को हराया है। किसको हराकर? बांग्लादेश को। और आपको बता दें सुनीता मुंडा द्वारा दूसरे हाफ में किए गए मैच के इकलौते गोल ने भारतीय अंडर 15 टीम को खिताब जीतने में सहायता की है। आपको बता दें कि चैंपियनशिप को दोस्तों दूसरा संस्करण है और बांग्लादेश ने पिछले वर्ष ढाका में खेले गए उद्घाटन संस्करण में फाइनल में भारत को एक शून्य से हराकर खिताब जीता था। तो लास्ट ईयर बांग्लादेश ने जीता था, जबकि इस बार भारत ने बांग्लादेश को हराकर जीत लिया है। ठीक है, और सैफ यानी South Asian football federation under 15, ठीक है, तो इसका खिताब किसने जीता? भारत ने। अब यहाँ पे दोस्तों बात कर लेते हैं बांग्लादेश की। तो बांग्लादेश की जो राजधानी है वो है ढाका और यहाँ की करेंसी है टका और यहाँ के जो राष्ट्रपति हैं वो हैं अब्दुल हामिद और पीएम है शेख हसीना। कौन है पीएम बांग्लादेश की? शेख हसीना। बात करें यहाँ पे भूटान की, दोस्तों भूटान की राजधानी है थिम्पू और यहाँ के जो राजा हैं जिग्मे खेसर नामग्याल, ठीक है, जिग्मे खेसर हैं। बात करें नेपाल की दोस्तों, तो नेपाल की जो राजधानी है वो है काठमांडू, पीएम है केपी शर्मा ओली और प्रेसिडेंट है विद्या देवी भंडारी। कौन है प्रेसिडेंट? विद्या देवी भंडारी, जबकि पीएम कौन है? केपी शर्मा ओली। ठीक है, दक्षिण एशियाई फुटबॉल फेडरेशन अंडर 15 महिला चैंपियनशिप खिताब किस देश ने जीता है? जीता है भारत ने, इंडिया ने बांग्लादेश को हराकर। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व मानवतावादी दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों प्रतिवर्ष विश्व मानवतावादी दिवस मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 19 अगस्त को, यानी ऑप्शन ए राइट है। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि 19 अगस्त को दुनिया भर के श्रमिकों को श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए विश्व मानवतावादी दिवस मनाया जाता है। और आपको बता दें दोस्तों कि दुनिया भर में संकट से प्रभावित लोगों के लिए समर्थन इकट्ठा करते हैं। आपको बता दें कि विश्व मानवतावादी दिवस पर एक अभियान चलाया गया है, उसका नाम है नॉट अ टारगेट, शुरू किया गया है। ठीक है, और आपको बता दें कि यह दिन जो है दोस्तों संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा इराक के बगदाद में संयुक्त राष्ट्र मुख्यालय पर 19 अगस्त 2003 को बमबारी को याद करते हुए नामांकित किया गया था। तो विश्व मानवतावादी दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? 19 अगस्त को। बात करें दोस्तों 6 अगस्त की, तो प्रतिवर्ष 6 अगस्त को विश्व शांति दिवस और हिरोशिमा दिवस मनाया जाता है, ठीक है। हिरोशिमा दिवस और विश्व शांति दिवस छः अगस्त को मनाया जाता है। और बात करें दोस्तों बीस अगस्त की, तो प्रतिवर्ष बीस अगस्त को सद्भावना दिवस मनाया जाता है, ठीक है। बात करें उनतीस अगस्त की, तो उनतीस अगस्त को प्रतिवर्ष राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय खेल दिवस उनतीस अगस्त को। तो ये आपको दिवस याद रखना है, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, दिवस से रिलेटेड एक क्वेश्चन पक्का पूछा जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, एसो एल्वेन ने वर्ल्ड जूनियर ट्रैक साइकिलिंग विश्व चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन बी रजत पदक। देखिए दोस्तों साइकिल चालक एसो एल्वेन ने जो है तो भारत को पहली बार वर्ल्ड जूनियर ट्रैक साइकिलिंग में विश्व चैंपियनशिप में पदक दिलाने का कारनामा कर दिखाया। आपको बता दें कि अंडमान और निकोबार के सत्रह वर्षीय जो एसो अल्वेद ने जो तो रजत पदक जीत लिया है, जबकि चेक रिपब्लिक के जो है तो जकूब स्टाटनी ने स्वर्ण पदक अपने नाम किया है। आपको बता दें कि इस प्रतियोगिता का आयोजन दोस्तों एगल स्विट्जरलैंड में किया गया था। और आपको बता दें कि साइकिलिंग में भारत का अब तक का किसी इवेंट में पहला पदक है, ठीक है। साइकिलिंग में भारत का अब तक का किसी इवेंट में पहला पदक है, ठीक है। तो एसो एल्वेन ने वर्ल्ड जूनियर ट्रैक साइकिलिंग विश्व चैंपियनशिप में भारत को कौन सा पदक जी, जीता है? तो इन्होंने दिलाया है रजत पदक, ठीक है। चलिए अब देख लेते हैं दोस्तों कल का क्वेश्चन। कल मैंने क्वेश्चन पूछा था किसे समुद्री उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण का नया चेयरमैन नियुक्त किया गया है? तो आप लोगों ने सभी लोगों ने राइट आंसर दिया था। इसका राइट आंसर था के एस श्रीनिवास, ठीक है, के एस श्रीनिवास। चलिए अब देख लेते हैं आज का सवाल। आज का सवाल है दोस्तों, ग्यारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन शुरुआत कहाँ हुई है? तो ग्यारहवें विश्व हिंदी सम्मेलन शुरुआत कहाँ हुई? ऑप्शन दे रखे हैं आपको, राइट आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। यदि आपने कल की वीडियोस देखी होगी तो आपको आंसर पता होगा, नहीं देखी जस्ट यहाँ पे प्ले होगी, जरूर देख लीजिए। उसके साथ साथ आप हमारे वीडियो के चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर बहुत सारे वीडियोस देख सकते हैं, करंट अफेयर्स की और रेलवे से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस मैं बना के रखा हूँ, आपको जरूर मदद मिलेगी, जरूर देखें, ठीक है। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट करें चैनल को Subscribe कर लें। यदि वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम।